नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रतिशत निकालने का सबसे सरल तरीका। Percentage सबसे शॉर्टेस्ट तरीके से किस तरह निकाला जाता है, आप इस छोटी सी वीडियो में ये आसानी से समझ सकते हैं। Percentage मैथमेटिक्स का एक ऐसा टॉपिक है जो विद्यार्थियों के अलावा, स्टूडेंट्स के अलावा दूसरे सभी लोगों के डेली लाइफ में यूज आता है, इसलिए हर किसी को शॉर्टेस्ट तरीके से Percentage निकालना आना चाहिए। तो तरीका बताने से पहले एक बार मैं प्रतिशत किसे कहा जाता है, परसेंट क्या है, ये समझा देता हूँ। प्रतिशत, शत यानी सैकड़ा, सौ, सौ पर, परसेंट, सेंट का अर्थ होता है हंड्रेड, हंड्रेड पर यानी सौ पर जो होता है वो प्रतिशत कहलाता है, परसेंट कहलाता है। सेंट पर यानी सौ पर। इसकी डेफिनेशन हम इस तरह समझ सकते हैं, a percentage is a fraction whose denominator is hundred, यानी जिसका हर सौ है डिनोमिनेटर यानी कोई फ्रैक्शन यानी भिन्न संख्या, जिसका हर अगर हंड्रेड है, सौ है, तो वो प्रतिशत कहलाता है। देखिए जैसे थर्टी परसेंट मैंने लिखा तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत का मतलब है तीस बटा सौ, thirty upon hundred, thirty numerator है, डिनोमिनेटर हंड्रेड है, तो थर्टी अपॉन हंड्रेड को हम थर्टी परसेंट कहते हैं। इसका अर्थ है सौ पर तीस, यानी सौ में से तीस, तीस परसेंट। ऐसे ही दस परसेंट, टेन परसेंट यानी हंड्रेड में से टेन, तो hundred upon ten upon hundred, इसको लिखेंगे टेन परसेंट। तो ये है प्रतिशत की डेफिनेशन, यानी प्रतिशत यानी सौ पर, हंड्रेड पर जो भी वैल्यू दी गई है वो प्रतिशत कहलाती है। मान लीजिए सौ में से आपके फिफ्टी मार्क्स आते हैं तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स आए हैं। सौ में से बीस रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है किसी चीज़ को आपको परचेज करने पर, तो वो सौ में से ट्वेंटी कम ले रहा है तो वो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट हुआ है। ये तो हो गया प्रतिशत। <coughs> अब मैं आपको बता रहा हूँ प्रतिशत निकालने का सबसे सरल तरीका, सिर्फ दो सेकंड में हम प्रतिशत कैसे निकालते हैं इसे आप समझें। जैसे मान लीजिए सिक्स हंड्रेड रुपीज है, इसका आपको टेन परसेंट निकालना है। बहुत ध्यान से समझें दोस्तों, सिर्फ दो सेकंड आपको लगेंगे। मान लीजिए आप मार्केट में गए, सिक्स हंड्रेड रुपीज का कोई मटेरियल आपने परचेज किया, शॉपकीपर कह रहा है टेन परसेंट डिस्काउंट है भाई साहब इस पर, तो आप सिक्स हंड्रेड का टेन परसेंट कितना डिस्काउंट आपको मिलेगा, इसका निकालने का सबसे सरल तरीका है, ये सिक्स हंड्रेड मैंने एज it is इधर लिख दिया, आपको टेन परसेंट निकालना है, पीछे से एक नंबर छोड़ के आप डेसिमल लगा दें, यानी ये हो गया सिक्सटी रुपया। तो सिक्स हंड्रेड का टेन परसेंट है सिक्सटी रुपीज। एक और देखिए आप एग्जाम्पल, मान लीजिए वन ट्वेंटी सेवन रुपीज़ है, इसका हमें टेन परसेंट निकालना है, दस परसेंट निकालना, दस प्रतिशत निकालना है। जैसा मैंने आप बताया, मैंने आपको बताया वन ट्वेंटी सेवन का टेन परसेंट, टेन परसेंट निकालने के लिए पीछे का जो नंबर है इसको आप छोड़ दें और डेसिमल लगा दें। तो वन ट्वेंटी सेवन, एक सौ सत्ताईस का दस प्रतिशत हुआ बारह पॉइंट सात, दशमलव यहाँ लग गया, यानी एक सौ सत्ताईस रुपये है तो इसका दस परसेंट होगा बारह रुपये सत्तर पैसा। और देखिए दोस्तों एग्जाम्पल, जैसे मान लो फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव रुपीज़ है, इसका आपको टेन परसेंट निकालना है, तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव का टेन परसेंट, अब यहाँ तो डेसिमल नहीं था तो हमने पीछे से एक नंबर छोड़ के डेसिमल लगा दिया, इस नंबर में ऑलरेडी डेसिमल है तो ये डेसिमल यहाँ से हटके यहाँ आ जाएगा, एक नंबर आगे खिसक जाएगा। तो 15.75 का 10% हो गया दोस्तों 1.575। ये 10% निकालने का, आपको 20% निकालना है, इसका जस्ट डबल कर दीजिए, 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। 30% निकालना है, 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। 5% निकालना है, 60 का 10%, 600 का 10% 60 आया है, इसका 5% निकालना है, 60 को आधा कर दीजिए, 30। ये हो गया शॉर्टेस्ट तरीका, 10, 20, 30, 40, 50, 60, ये आप निकाल सकते हैं, 5% निकाल सकते हैं। अब दूसरा एग्जाम्पल और देखिए, 1% कैसे निकाला जाता है। जैसे मान लीजिए 570 का 1% हमें निकालना है, 1%।
तो ये 570 मैंने वापस इधर लिख दिया। वन परसेंट निकालना अगर आपको तो पीछे से दो नंबर छोड़ के आपको डेसिमल लगाना। टेन परसेंट में पीछे से वन नंबर छोड़ के हम डेसिमल लगा रहे थे, यहाँ टू नंबर छोड़कर हम डेसिमल लगाएंगे, यानी 570 का वन परसेंट होगा 5.70। आपको टू परसेंट निकालना है, इसका डबल कर दीजिए। थ्री परसेंट निकालना है, ट्रिपल कर दीजिए। एक और एग्जाम्पल देखिए, वन टू ज़ीरो ज़ीरो का वन परसेंट, एक हज़ार दो सौ का एक प्रतिशत। जैसा कि मैंने आपको बताया, एक परसेंट निकालने के लिए पीछे से दो नंबर छोड़ के आप डेसिमल लगा दें। अगर बारह सौ रुपये हैं, एक हज़ार दो सौ रुपये हैं, तो इसका एक परसेंट हुआ बारह रुपये। दो परसेंट निकालना है, बारह into two, twenty four rupees. Three percent निकालना है बारह सौ का, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स रुपीज़ हो गया। टेन परसेंट निकालना है तो पीछे से वन नंबर छोड़ के डेसिमल लगेगा, वन ट्वेंटी रुपीज़ हो गए। Twenty percent two forty rupees हो गए। तो ये दोस्तों सबसे सरल तरीका है प्रतिशत निकालने का। अब मान लो आपको एटीन परसेंट निकालने हैं, फिफ्टी सिक्स परसेंट निकालने हैं, सेवेंटी टू परसेंट निकालने हैं, इस तरह से निकालने हैं। इसका जो तरीका है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे फोर्टी सिक्स का आपको निकालना है फिफ्टीन परसेंट, सिक्स फोर्टी का फिफ्टीन परसेंट, तो ये सिक्स हंड्रेड फोर्टी, ये का है, इसको लिखेंगे मल्टीप्लाई सिंबल लगाएंगे, मल्टीप्लाई का की जगह पर हमने मल्टीप्लाई का साइन लगा दिया। फिफ्टीन परसेंट पर फिफ्टीन परसेंट को लिखते हैं फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड। सिक्स फोर्टी का, का की जगह इंटू लग गया, fifteen percent fifteen upon hundred, इसको सॉल्व करेंगे, ये ज़ीरो से ज़ीरो कट गया है, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू वन जा टू, और ये थर्टी टू टू जा sixty four. Thirty two multiplied by three upon one है, तो थर्टी टू को थ्री से डिवाइड किया, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन। तो दोस्तों सिक्स फोर्टी का फिफ्टीन परसेंट आया नाइन्टी सिक्स।
ये एक सामान्य तरीका है, लेकिन आपको टेन परसेंट वन परसेंट निकालना है, टेन के मल्टीपल में निकालना है Percentage, वन के मल्टीपल में निकालना है, तो बहुत ही सरल तरीके से सिर्फ दो सेकंड में इस तरह से निकाला जा सकता है। सामान्य तरीका जो प्रतिशत निकालने का, Percentage निकालने का, वो ये है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.